तो दोस्तो आज आपा वैक्टर्स दा अगला लेक्चर डिकॉर्ड कर रहे हैं ते मैंनों कुछ बच्चिया ने कहा सी कि मोशन इन प्लेइन दे उपर वीडियो चांदे सी कि मैं पामा आते वह समझना चांदे ने पर देखो बच्छों मोशन इन प्लेइन समझनली वेक्टर्स दा चंगी तरह पड़ेया होना समझे होना बहुत ज़रूरी है नहीं तो फील नहीं आओ देविचे ते मैं जिन्ना को प्रोजेक्टाइल मोशन टॉपिक समझी सकते हूं ठीक हो मैं कुछ स्क्रीन रिकॉर्डिंग पा देतिया ने लागत प्लेइस्ट बनाके तुसी चेक कर लें ते पर मैं चाना कि वेक्टर दे कमनों थोड़ा या होन कॉंटिन्यू करके पहला मैं पूरा कर लबा तांके तो होनु फिजिक्स दा कोई भी टॉपिक जड़ा दोन समझ नहीं आया जड़ा तुसी कोंगे भी आ फिर नाली में करा सकता हूंगा क्योंकि वेक्टर चंगी तरह क्रा चुक्क होंगा मैं इसलिए वेक्टर दे अपर ही अपा की गलबात अपनी जारी रख दें हुन देखो हो अगर तिन लेक्टिर दे विच मैं वेक्टर दे बारे थे नुए सखाया कि वेक्टर नुए कर दे हूं। पहली रैप्रेसंटेशन सखाई पहला शुरू दे तेन लेक्चर जड़े में लेक्चर 1 2 3 1 हैगा स्क्रीन रिकॉर्डिंग आला दूज्जा तीजा रेक्चर हो रहा ते ओ तिन लेक्चर देखे फेर एते आओ फर तोनों मजा आओगा फर तोनों फिसिक्स समझ आओगी ठीक है अब पया गळा करें जा रहे हैं वर्वेक्थर देहीं एक नवी रेप्रेज desiresन देबारे प्रॉडदक्ट त मतलब जड़ा जड़ा मेनिंग बनेगा सारे घजल्ला नों समझ सकते हूए वो करन तो बाद फिर आपका मोशन इन प्लेन नो रेलेटिव व्लास्टी इन प्लेन नो बहुत चंगी तरह समझ सकांगे मजा भी आऊगो देविच फिलाल आपका सिख देया नवी रेप्रेजेंटेशन अच्छा इस तो पहला पहली रेप्रेजेंटेशन मैं तुनों की पहला कर देना बस एदी लंबाई तो उसी उन्हीं रखनी है जिनना ओस वेक्टर दा मैगनिचूड है तो डिरेक्शन ओँ आ एरो हेड तो पता लागी रही है इद्धर नो यह तो यह तो यह तो आपका वेक्टर बारे होन तक जो सिख्खे आ उस नॉलेज ना पूरा यू चुके हैं आपको यह सिख्खे है न कि आम लो यह वेक्टर है आडि decepc to a अब करते उल्ट में करण में दोन की मतलब मालें। अपटेंस इस औस टों डू कोते हैं हैं नमबर टू कि दो ही तरह आपा वेक्टर नों रेप्रेजंट कर दें दो तरह कर सागदें पहली वाली में थो नों करवा चुका मां दूजी वाली हुण कराऊंगा एनू के अंदेने रेप्रेजंटेशन टू एनू के अंदेने यूनिट वेक्टर रेप्रेजंटेशन यून तेख लिए जिए यूनिट की हूं दिया यूनिट तोनु बताया लंबाई दी यूनिट हूं दिया मीटर थी चट्ये कपड़ेगु जिदे-थै कि मीटर थी रोड ति जो कई चीज पाँच मीटर है गई और पांच मुण लंबी हो आई मतलब हुझा है यूनिट दा मतलब जाहिए वन मझलाब एक यूनिट होना चाहिए ठीक है जो जिए के अपाव कोई मैंनू कहें कि आम लोगेकर एक ते एक दो तिन चार पांच एधि लंबाई पांजा मैंनो कोई पुछले वे कि एस दी एस वेक्टर दी डिरेक्शन चे यूनिट वेक्टर केड़ाया मैं सोटा या इनक एह हुगा यूनिट वेक्टर एस वेक्टर दी दिशा दे विच एनु जरूर ने इत्थ वी ड्रॉकार सादें जित्तों मार्ची एत्थ वी ड्रॉकार सादें आवी यूनिट वेक्टर ही है एत्थ वी ड्रॉकार सादें आवी यूनिट वेक्टर ही है कहने यूनिट वेक्टर है उस वेक्टर दिशादे विच सो यूनिट वेक्टर दा मतलब बेसिकली समझो बेसिकली एक जिदी लेंथ एक हो वेवास तो आड़ी स्केलिंग जो भी तुसी कीती हो फ्रेम आफ रेफरेंस विच उमें तो सखाया या पहला उसे साब ना तुसी पास ए आपने गचास वेक्टर है जो फ्रेम आफ एक तरीक्ड अघ्री पासाड्य हो वेक्टर हुआज़स में एक तरीक्ड हट्राय समझै औरे वर्थो source ए दे उपरा टोपी जी पाती है आपना कैप ठीका एक एक आप आप ऐस तरह मैं वड़ डाले देना एक एस तरह बी वेक्टर होए दा बी कैप सी वेक्टर दा सी कैप कैप दा मतलब हुंद आया कि युट्ड़ दा सिंबल या वे उस वेक्टर दी दिशा दे विच यूनिट रहा है युणिट भलाजी दिनलंबाई सिर्फ एक का कि ओड़ एदा महत्तव की हुया यह कि दूलिक सा दें जी में जी में आवरा वेक्टरा देखो इस वेक्टर दिनलंबाई की निया देखो एमालों है कि एक दो तिन चार मालों चार एधिलम भाई लिखना तो लिखना सखाया मैं ए वेक्टर दा मेगनीचूड ए थे हूगा चार हना इसनों तुसी रेप्रेजेंट करना हो वेजे सिंबल देवेच दा कल्ला ए भी लिख सा देओ ए पिछले लेक्टर विसम जा चुका मैं ए वेक्टर दी लंबाईनू कल्ला ए कह दो बी वेक्टर दी तुसके अपा इस ए वेक्टर नू लिख सक्डेया बराबर है चार गुणा उस दा यृूट वेक्टर देखो इस वेक्टर नू जा लिख सक्डेया आपा आ हो गयाesa यूटि वेक्टर की दाथा ए यूटि वेक्टर दे अंदर मैंगणीचूड नहीं या यूनिवेक्टर सिर्फ डिरेक्शन दास रहा है ते आए ना चार लिख्या कि एक अल्ला मैगनिचूड दास रहा है ते आथ दोनों चीज़ आपानों दसनिया जरूरी हुं दियाने किसे भी वेक्टर दे लिए जो जे सिंबल दी फॉर्म चीली लिखना होगे ता आपा लिख सा दे आए ए वेक्टर बराबर है ए गुणा ए वेक्टर ए थे गुणा दा मतलब किया नॉर्मल गुणा जेमें होंदा है जेमें आपा 2A वेक्टर 3A वेक्टर या 4A वेक्टर हुणी कार रहे सी उसत नहीं ए वेक्टर नू लिख सा दे हैं ए वेक्टर गुणा ए रिकैप एसे चीजनू होर वदिया इलाबरेट कर दे आपा तो आटे सामने कि देखो एदा मतलब की बनिया है एदा मतलब सिर्फ इन आया कि मालो जे आ एक वेक्टर है ते एदा मालो लबाई येदी तिन है इस तरह ता मैं इस वेक्टर नू लिख सा दे हां ब्राबर है तिन गुणा आवला वेक्टर देखो है कि नी? ब्रैकेट ची में पाहता है तिन गुणा आवला वेक्टर होया की न वह yen ह опять तिन गुणा हीध तों three times this vector is SM होंअ जो मर जी अगर गर्फ्र हो गया इस अनु और युरेट रहे हैं युलयक्टर के bliss ढाल कि दो गुणा तो आवले वेक्टअ फिलम युल् के जुद्धं हो गया इस तरे हैं a जरुक गूणा इक लिक Ein इस वेक्टर नुए लिख सा ताम चार गुणा इद नुबना दो बस जिद्धनु है गाई अगरे चीज में लिखी आँ आज दीर वाली जीज आवली जीज एक वहीं वैसे कताबा दोबां चेश तुर लभूँगे सचाहिए कोई टेकनीग ना दसी ओवेया इस तरह लिख के ओ नहीं ना ओ कर दे प्रइगा थो आडे समझने वह जुरूरी तॉ यह बिल्कुल किताब है तो यह कताबी गाल नहीं है मेंनु पता तुसी इस तरा लिखना वी नहीं है तुसी इसदि ت influences समझना आक एंझस्त कि ते तो नू अगर पता लगरी की नी लगरी समझ लगरी की नी लगरी अहाँ तेन गुणा इस तो हैगा नियेगा आ वेक्टर दो गुणा हैगा नियेगा ता आ की दासरे या जे मैं कला आ देखा आ ना देखा मैंनू डिरेक्शन पता लगरी न अच्छा निचे नू आ आ अच्छा two units नहीं जै मैं आ ना देखा मां अच्छा एधर नू है वेक्टर मैं तोछ चार गूना लंबाई हो दी तोछ यह न्युक्त टालग दी इस तोष स्थया नों ओधी direction पथा लग दी है ते ओ डिरेक्शन वसी यूनिट वेक्टर दी तरह रेप्रेजेंट कर रहे हैं यूनिट वेक्टर लिख रहे हैं उदी जगाते असी ओधी जगाते ड्यू नौर्थ ड्यू साउथ या ड्यू इस्ट ए चीज़ा नहीं लिख रहे हैं असी ओधी जगाते यूनिट वेक्टर ब किसे भी हो सकदा किसे भी दिशा ची हो सकदा जिस भी घुट्र मैं फो स नुहक हो बराबर है विलोस्टी दा मेगनीचूड गुणा विलोस्टी दा यूनिट वेक्टर तो आइस तरह आपकोई भी वेक्टर लिख सा देया आपनी किताब भी पाशा है गी आवाली आथ अनू समझा आणली कार रहे हैं सी बहुत सौखा है बहुत ही सौखा हूँ नवी जड़ी वेक्टर दी रैप्रेजेंटेशन आओ इसे तरह दिया पर ओ किस तरह आप अनू बहुत यूस्फुल बनाने कि मैथेमेटिकली अनू समझना सौल करना अनू फिसिक्स दी तरह त करना तो अनू असान लगए सो देखो कि मैं कर दें आप आप है कि सो इस दे लिए आप है कुछ यूनिट वेक्टर ना अपने असाब डिसाइड कर लिए जिए फ्रेम ओफ रेफरेंस तुसी आप ही चूज कर दें आप ही बनाने हो ओधा एक दो तिन चार किनी किनी विथते रखना है एक तुसी आप ही चूज कर दें साथ तुसी एक यही फ्रेम ओफ रेफरेंस विच हमेशा कम कर दें एक ओरीजिन हों दिया एक्स एक्स हों दिया फ्रेम ओफ रेफरेंस ते मैं वक्राइक दून लेक्चर दोंगा पंद्रावी मिंट दा वह बड़ी इंट्रस्ट लवाई एक्स ।टाव्य लवाई एक्स डाश वाई डाश जैडे एक्सवी हो साथिया ओके वि Shouldkapyi वाइले पास से एकस तो वाई वाले पास से अनुम राइट हैंडदिद्चों वालतिक्षेंव ४ाहेंदे नूम याज धर और आंडर आपकनल दें अप क 누को रैए कि पर उसनों आपा बाद एंट्रीटिस कार नगे जटेटीस नो समझacio लुए मांगे समझके आपा एंट्रीडिO pact फिलर आपकर एक्स एक्सेज ले प्लेव कर दिया अपने रिखेता और सारे सउरेंगे ये मनांके चलता हम बस आप रहें जी रहाण गी सो जो ड्रॉ करूंगा ओहीं सचाहिए होगी होगी होड़ देखो आए गिया मालो ओरीजिन है ठीकर जी सो कुछ यूनिट वेक्टर आपका मैं कह रहा है कि आपका इस वाले पासे नहीं पॉजटीव एकस एकसिस वाले पासे रहेगा इस वेक्टर दादान असी रखता आई कैप आई कैप यह कि जित्व है मार्जी ड्राव कर साधा में एह प्हते हो यह इत्थ होए यह इत्थ हो यह या इत्थ होए तानी आई क्या है पाइं बड़ी इंपॉर्टेंट गना सब्सक्राइब सब्सक्राइब आई कैप रहुगाई आई कैप आई कैप आई कैप आई कैप जिते मर्जी ड्रॉख कर दवाँ पार जे उधी दिशा पॉजिटिव एक्सेक्स वाले पास्से नू है ता उनू आई कैप ही कहांगे हमेशा ते जे एदा उल्ट होवे ता उधे लिद सानू वेक्टर दे बारे म पहले पड़ा आचुका था नू ए वेक्टर तो माइनस ए वेक्टर की में बन दाया बलब उधे बन दाया ना नेगटिव ओफ दाया वेक्टर ता जे एद्धर नू आई कैप है ता इदे उल्ट दिशा वी जे एदधर नू को यह पॉइंट करना होवे नेगटिव एक्से का थीका है होड़ो जित्ते मर्जी हो सकता चाहे एथ भी होए आहां भी माइनस एक पर अजो इस तरह इस तरह कि वाई एक्सेस वाले पास से नुभी वेक्टर डिफाइंड करने हैं उद्धा आप नाम रखते नहीं या जे कैप कि मुझा तो नुम्हें समझा जुक्क हमां ते एदे निचे नुझे नुझे होवे युरे वेक्टर था माइनस जे कैप सो असी की किता असी चार वेक्टर डिफाइंड कर ले जिवें तुसी नॉर्थ इस्ट वेस्ट साउथ लिख दे हों दे सी ते ओधे नाज तुसी चार दे शामा दे विच्टा बहुत अरामना काम गार लन दे सी जे उस तो अलावा कोई आया ता फिर अपा नुझे आया की करि अपां बाकी सारे वेक्टर नो इस प्लेन वीच जिने वेक्टर है गिने एना दी टरम्स वीच लिख सकते हैं इने लिख सकते हैं आपा देखिए सब तो पहला था हूं देखो मालो जो कोई वेक्टर है अगो बड़े त्या ना समझें किते वी मर्जी इस द्रॉख कर लो ए अधा आई कैप बस हो गया कम थ्री टाइम्स एकप हो गया वेक्टर तो यह लंबाई की नहीं है आरीध थ्री मैगनिजूड कि ला आ औरे यहां यह एक दसता रहा मैगनिजूड टिरेक्शन दोने दास रहां एससे तरह यह मालो की होभी इदे लंबाई दोवा है इस वेक्टर नो की लिखाँगा बैं इस वेक्टर नो एदा नाम की लिखाँगा बैं इदे निचे नूँ आ निचे नूँ माइनस जे कैप है माइनस जे कैप नू दो ना गुणा करो क्योंकि दो इदा मेगनिचूड है ता इस वेक्टर दा नाम रखांगे माइनस दो जे कैप बस हो गया कम इस तरह तुझी किसे भी वेक्टर दी डिरेक्शन लिख साथ है नो यह उपर नो था प्लस टू जे कैप इह जे इदर नो होंदा माइनस थ्री आई कैप मतलब कोई भी वेक्टर जड़ा एक्सेक्सिस दे अलाउंगा या ओदे अलाउंगा बलो यह उदे पैरनल लाईया इदर नो माइनस एक्सिस वाले पासी जा रहे है उपर नो जा रहे है या निचे नो जा रहे है उस वेक्टर नो अराम नालत उसी आई कैप जे कैप या माइनस आई कैप माइनस जे कैप दे मल्टिपल दी फॉर्म चे शो कार सकते हो जिए मैं लिखिया होनी तो ने सामने होन बच्चे दे दमाग जांदा फेर हो ही समस्या नौर्थ इस्ट वेस्ट साउथ वाले प्रॉब्लम चे जड़ी मैं गल समझाई थी कि जे वेक्टर इस तरह होवी ना इद्दर होवे ना उपर ना निचे होवे एं तिर्छा होवे इदर नू जा रहे होवे ता ना ता आ आए थे एक वेक्टर रॉकर दोना मैं एकर की अधर करता मां ठीक है जी कर अधर नाम अपर एक्टर रखने आप पर आप उन्हों हले पता नहीं कि रूप कि में रेप्रेजन करांगे क्योंकि ना था एक एच ए ना था आई क्या पाओगा ना जी क्या पाओगा ना माइनस ऌना चाही कि आप आधा हुआ फिर इस एवेक्टर के में लिख्या जावे दिष्जिता मैं मैं रप्रेजन कारी दिटाया पहली रेप्रेजनेशंथ पर हुन्ह आई क्याप जे कैश्टाम की में लिख्या जावे तो बहुत त्यान ना समझों इस का न्यूंस अलों की आपा आ बनूगा हाला ते एक बनूगा एथो उपर नू रेक्टेंगल कॉम्पनेंट ते ए तोनू मैं करवा चुक का देखो तो यह जो लंबाई देखिया है मालो आ एक दो तिन ना मैं पूरी एक्टेंगल कॉम्पनेंट तो बाद आ वला वेक्टर ता लिखी सकते हो आ वेक्टर केना है फ्री टाइम्स आई कैप तो आ उपपर नू जानड़ा वेक्टर केना है फोर टाइम्स जे कैप होने एक वेक्टर लिखा जा सकता है ना आई डिफॉर्म ज कले ना जे डिफॉर्मज पर आई ते जेदे एक कॉम्बिनेशन जे लिखा जा सकता हता है देखो कि एन दोनों वेक्टर जोड के आ वेक्टर नहीं बन रहे है आपा ट्रेंगल ओफ ट्रेडिशन किता है सोचो एना दोनों नों मला के ए बन रहे हैं ता मैं लिख सकता हाँ कि जड़ा मेरा ए वेक्टर है ओहो फ्री टाइम्स आई कैप जमा चार टाइम्स जे कैप आ होया मेरा ए वेक्टर सो किसे भी वेक्टर नों मैं इस फॉर्म चे लिखता पर हजे एक गाल ने थोड़ी जी हो डिटेल समझेनी चाहिए अपनों की समझेनी चाहिए है क्योंकि तुसी इत्यता देख सकते हो इस क्योंकि यह प्लस फॉर जे क्या पा इसलिए कोई पुछे भी एक्टर दा मैगनिचूड कि ना बच्चे कहां के थी प्लस फॉर सेवन नहीं इस तरह ना एड कर दे हो याद रख्यो वेक्टर चे काम कर रहे है वेक्टर एडिशन कर नहीं है तो तो देख सादियां कि इस ए एक्टर दा मेगनिचूड जीनों मैं कलने एनल रेपेजन करदा हां वो बेसिकली होना की चाहिए दा ओ एदी लंबाई होनी चाहिए ते यह दोनों और रेक्टेंगलर कॉम्पेनेंट है ने देखो प्रपैंडीकूलर ने एक दुझे दे हना है अधे पर्पैंडीकूलर दे साइन में अंदर भी बनासा था अधिमारी क्यों बनाया थो नूब पता है गाल मैं संद्धा चुक कि आप आए गाल जोग मैं वेक्टर एडिशन करा तेकिणा ऊगा तेन्ती ये नो चार्चा का सोला सोला थे नवपच्ची पच्ची दरूट मतलब मतलब येश ए वेक्टर दी लंबाई है या 5 मतलब येश ए वेक्टर दा मैगणिचूड है गया 5 बनान जी तो जे मैं जिवे मैं होनी गल कर रहा थी या फ्रेम ओफ रेफरेंस बनान तो पहला लिख दे कि मैं आप आप आई लिख देना ए वेक्टर बराबर है एदा मेगनीचुर ते ओधी डिरेक्शन मैं इस वेक्टर नो एस तरह एलेबरेट करना चाहना कि एदी डिरेक्शन वक्री हो रिवे एदी डिरेक्शन नहीं है यह पूरा ए वेक्टर है पूरा ए वेक्टर बनिया है तो मैं एदी डिरेक्शन देवेची कि यूनेट वेक्टर फाइंड करूंगा तो आ होगा देखो आ इनना के आ होगा एक एप अना एक पता करना चानना मैं तो भी कुछ ना कुछ आई ते जी फॉर्म ची लिखे जा हुआ दे खोई इस तरह करके इनने आई ते इनने जी है की नहीं इनना दुनान मिला के बनुगा होँई उस फॉर्म चापा लेकिंगा आगा चानने है तो मैं फिलहाल चलो मैं थोड़ी जगाब ना आलमा इत्थो इनना करके बागे दोनुपता ही है एक वेक्टर दा मैगनिचूड आ गया तो ओन एक वेक्टर दी डिरेक्शन ची यूनिट कि मैं आएगा एक वेक्टर ऐसा जरें दो आड़ा एक गुणा है आया हो ना ओधे ना उनुपता कर दो यानिक किसी भी वेक्टर दे नाल ओधे मैगनिचूड नुपता करोंगे मैगनिचूड कटे आ हुगा ड्रेक्शन ही रहा जोगी हाना ये बिलकुल हो ही गाल्ला तो है युद्धे का आप की में आओगा एक युद्धे अ कौल टु एक्टर बटा ए लिखता हो दी जगाते लोजी ए वेक्टर की है ए लागतर एगा 3i क्याफ प्लस 4 जे कैप ते बटा एक नाया 5 है पांज नू बटा कर दो आ की मनेगा देखो ए बन्जुगा 3 बटा 5 आई कैप 4 बटा 5 जे कैप ए बन्जुगा 3 बटा 5 कर लो बटा 0.6 आई कैप ते 0.8 जे कैप करके देख लो होड़ होड़ एत्थे तुछ देखो जे वान आएगा तो एत्थो बनालो एत्थो शुरू कर लो 0.6 आई कैप तो 0.6 आई कैप एत्थे केदे जाओगा 0.6 क्योंकि पूरा एत्थे आणासी आ 0.6 फिर ए जे एड की करना 0.8 जे कैप उपपर नू ले जो 0.8 जे कैप ए देना जेडा वेक्टर बनूगा आ वेक्टर आ एदी ही दिशाच आओगा देखो बिल्कुल एदी ही दिशाच आओगा तो मिल्कुल आ आ आगया अपना एक एप आप बड़ी इंपोर्टेंट गया लाए देना अलज़ुडी हुई ए वेक्टर आ आ गया तो किसी भी वेक्टर दा मैगनिचूड वक्रा ते डिरेक्शन वक्री दसी जा सकती है हो तुसे एक और चीज़ करके देखो यह सोचो जे मैं एवेक्टर दे मैगनिचूड नूँ ओधे यूनिट वेक्टर ना गुणा करा ता की बनेगा देखिए magnitude की है R आ रहा 5 ते direction की है R आ रहा A cap 0.6 I cap Plus 0.8 J cap 3 I cap Plus 4 J cap आ की है यह ता ए वेक्टर ही बन गया थे आही था बन दा थी सो होन बड़े त्यानना समझो कि किसे वेक्टर नो की में रैपरसन किता जा सकता है ओधे Rectangular Components देविच ते ओधे Rectangular Components नुन लिखिया जानदा है आई Cap, J Cap ते K Cap दी Form देविच वोन बिल्कुल एस टेकनीक नो एस चीज नो तुसी चेनलाइज कर सा देओ कि जे कोई वेक्टर धोड़ा Space विच होंदा ता तुसी की कर देगे मालों कोई वेक्टर इत्थो एं हुंदा आ और इजन है आथे मैं कुणी रख दना आ वेक्टर है एथे तक का ता तुसी की कर दे ता तुसी दुर सामने देख दे अच्छा एथे तक पहुंचना एत्थो पहला एदर जान दे एन्ने आई-कैप फिर एदी इमेज आगी निच मुल्रम इस तरर इस तर इस तर्ठ उस ऊइस तरह किस तरा भी हो सदा बैघ्र आएधी अप्र होगा कि तो कि नियों होगा फिर अए वेक्टर जनरली की में लिख्या वगा में थुंत साल ना फिर इन जनरल जे मैं कहां कि किसी वेक्टर नो कि में लिखेया हुगा हो आ ए वेक्टर हैगा ए हो गया मालों ए टाइम्स आई कैप प्लस B टाइम्स जे कैप प्लस C टाइम्स के कैप अब इस तरहाँ पा किसी भी वेक्टर नो रेप्रेसंट कर साथ है ए आपड़ी नभी रेप्रेसंटेशन है तो इस स्पेस विच किसे भी डिरेक्शन चो हो सकथा वेक्टर इस दे वेक्टर दा मेगनिचूड की में लिखों बी दा स्केर ते सी दा स्केर इस तरह करके एदा मेगनिचूड आजएगा एदी डिरेक्शन की में आएगी डिरेक्शन की आएदी ए कैप वह आओगी A वेक्टर नाल बटा A यानिके A आई कैप प्लस B जे कैप प्लस C कैप एदा A वेक्टर आगया बटा एदा मेगनिचू आया जो भी करके आएगा ए स्केयर बी स्केयर सी स्केयर आ अपना बन जाएगा उदा कली डिरेक्शन आ होएगा उदा मैगनिजूड आएगा वेक्टर अब लुद्ध कई बच्चानों सारे अनुदा नहीं पर कुछ बच्चानों इसमस्या आंदी यह उन्हों नादा आकी में आगया यार सी स्केयर की में आड़ो क्या रूट दे पेची चकते फटे विपाल जड़ा पाइथा गोरुस्तिरम हुंदी है पाइथा गोरुस्तिरम सब्सक्राइब करें कि यह इस तरह दा वेक्टर होवे स्पेस दे विच्च सब्सक्राइब कोशिश करने हैं पता नहीं बढ़ूगा के नहीं बढ़ूगा अपा कोशिश करते होगी चलो नोट दूसी कर लो पॉस करके ते मैं अगे करता हूँ होड़ देखो बढ़ेते हां ना इदली बढ़ानली मैं पता करता मैं है वेक्टर है थ्री डिमेशनली तुम दुखाना मां तो कोशिश करता मैं कि आपने फ्रेम दें अकॉर्डिंग बढ़ा लगा नूँ जिमें की यहनु समझें दी कोशिश करें मैं डबाया बना आर्याम वादे बिल्कुल बराबर पहले लाने चलो लग पग इस तरह दबनोंगा अधीक है जी कोण आ एक मैं डबाया अपना आया था कि तोन्हों पता करना बोडी डाइगनल ही अपना एडा कम कर देगा सारा ते आ मालों अपना ए वेक्टर है इस कॉर्णर तक ठीक है नहीं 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 इस कॉर्णर तक नहीं उस कॉर्णर